हेलो दोस्तों, आज लेकर आई हूँ मैं मीठी पूड़ी की रेसिपी। इस पूड़ी को बनाने के लिए आपको ना आटा लगाने की ज़रूरत पड़ेगी ना बेलने की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत ही आसानी से आप ये पूड़ी बना सकते हैं मिनटों में। और इस पूड़ी को ना हमारे यहाँ हर एक तीज त्यौहार में बनाते हैं या फिर कोई मेहमान भी आ गए तो भी इस पूड़ी को ज़रूर बनाते हैं। तो अभी त्योहारों की सीज़न चल रही है तो एक बार ना ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये पूड़ी आपको खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो चावल है रात भर के लिए भिंगा दिया था, कम से कम 5 से 6 घंटे के लिए ज़रूर भिंगाए चावल। तो अब यहाँ पर मैंने मिक्सर ग्राइंडर में जो चावल है वो निकाल लिया है। अब इसमें मैंने डाला था स्वाद अनुसार अपनी जो चीनी है वो, और थोड़ा सा दूध डालेंगे आधा कप के करीब। ज़्यादा डाल देंगे दूध ना तो जो चावल है वो अच्छे से पीस नहीं पाएगी। चाहे पानी डालें या फिर चावल डालें, वो सॉरी दूध डालें, अगर पानी ज़्यादा हो जाती है ना तो ये चावल जो है अच्छे से नहीं पीस पाती है। तो अब ना मैंने तो पीस लिया, अब यहाँ पर बाउल में निकाल लूँगी। अब इसमें 2 चम्मच के करीब गेहूं का आटा डालेंगे। ये गेहूं के आटा डालने से ना थोड़ा सा अंदर से सॉफ्ट हो जाता है, वरना बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है ये पूड़ी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है कुछ ड्राई फ्रूट्स, जैसे कि काजू, बादाम, लौंग, इलायची। बहुत लोग मीठी चीज़ में लौंग डालते नहीं हैं, एक बार ज़रूर डालकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है लौंग के स्वाद मीठी चीज़ में भी। अब यहाँ पर मैंने जो काजू बादाम है उसे इस वाली कटर में मैंने भर दिया है। अब इसे मैंने बारीक बारीक अच्छे से कट कर लूँगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने काजू बादाम को भी अच्छे से कट कर लिया है। अब चलिए चलते हैं जो हमने पेस्ट तैयार किया है उधर। अब यहाँ पर जो पेस्ट है उसमें अब जो काजू बादाम हमने काट कर डाला था ना वो डाल देंगे, और जो लौंग और इलायची का भी पाउडर तैयार किया था उसे भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच भर के जो तिल आती है ना वाइट वाली, वो डाल देंगे। अब मेरे पास ना जो साबुत नारियल होती है, सूखी वाली नारियल, वो नहीं थी, तो मैंने जो नारियल का बूरा है ना वो डाल दिया है। नारियल के बूरा से ज़्यादा टेस्टी जो नारियल हम काट कर डालते हैं ना वो ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपके पास नारियल का सूखा वाला नारियल हो ना तो ज़रूर डालें, उससे स्वाद 10 गुना बढ़ जाती है। और जो नारियल का बूरा है ना उससे थोड़ा सा कम अच्छा लगता है। तो अब यहाँ पर ना सारी जो सामग्री डालने के बाद जो आटे की कंसिस्टेंसी है वो थोड़ा गाढ़ी हो गई थी। तो अब यहाँ पर आप दूध डाल सकते हैं या फिर पानी। तो मैंने यहाँ पे पानी का इस्तेमाल किया था, दूध ख़त्म हो गई थी। तो तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से हमें पेस्ट रखना है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है, जब आपकी ऑयल ना अच्छे से धुआं निकलने लगे तब यहाँ पर जो पेस्ट है वो डालेंगे। यहाँ पर मैंने स्पीड बिल्कुल भी तेज़ नहीं किया है, जैसे बनाई है वीडियो वैसे ही मैंने डाला है। आप देख सकते हैं जो पूड़ी डाला था ना वैसे ही फूल कर ऊपर आ गई है। इसमें ना चिपकेगी ना कुछ भी, कुछ नहीं होता है। बहुत ही आसानी से ये जो पूड़ी है ना बनकर तैयार हो जाती है, बिल्कुल भी इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं आती है। बस यहाँ पे ना ऑयल जो है ना एकदम से गर्म होनी चाहिए, बिल्कुल ऑयल जो है चलने लगे तब यहाँ पर जो पेस्ट हम बनाते हैं वो डालते हैं, तो जो पूड़ी है वो नहीं चिपकती है। तो अब यहाँ पर मैं जो पूड़ी है अच्छे से फ्राई करूँगी बिल्कुल गोल्डन कलर होने तक। आप देख सकते हैं इसके कलर कितना अच्छा खिल कर आया है। तो अब यहाँ पर मैंने जो पूड़ी है वो सारे बना लिए हैं। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं कितना अच्छा कुरकुरा भी बना है और सॉफ्ट भी रहती है और कुरकुरा भी रहती है। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये पूड़ी बनाने और खाने में भी। तो एक बार ज़रूर ना ये रेसिपी ट्राई करके देखिएगा। और इसके साथ हम लोग खाते हैं कद्दू की सब्ज़ी। तो यहाँ पर मैंने कद्दू की सब्ज़ी बनाया है। आप चाहे कुछ भी सब्ज़ी में खाएं बहुत ही यम लगती है, लेकिन कद्दू और लौकी की सब्ज़ी में इसकी बात ही अलग होती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर मैंने थाली लगा लिया है, अब मैं अपने बच्चों को दे देती हूँ। मिलती हूँ ऐसे ही आसान रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।